नमस्कार दोस्तों, आज के लेक्चर में आपका फिर से स्वागत है। हम भूगोल वाली एक श्रृंखला का आरंभ किए हैं जिसमें दो वीडियो हमने बना ली हैं, जिसमें से दूसरा वीडियो ये था कि भारत के पड़ोसी देश हैं कौन से हैं और तटीय राज्य कौन से हैं, पड़ोसी देशों से कौन-कौन से राज्य सीमा साझा करते हैं, इन सभी बिंदुओं पर हमने चर्चा किया था। आज के वीडियो में हम थोड़ा सा सीमा से संबंधित जो बातें हैं उसको हम थोड़ा सा और डिटेल में अध्ययन करेंगे। भारत और चीन की जो सीमा है उसके बारे में थोड़ा सा हम डिटेल में अध्ययन कर लें, उसके बाद हर एक देश की सीमाओं के बारे में थोड़ा थोड़ा अध्ययन कर लेंगे, उसके बाद हम आगे वाली चीज़ों को अध्ययन करेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे विनम्र गुजारिश है कि इस वीडियोस को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने साथियों के साथ शेयर करके उनसे सब्सक्राइब भी करवाइए, क्योंकि थोड़ा सा मेहनत लगता है और मेरा विचार है कि अपने तरफ से जो भी सहयोग हो सके उसको मैं प्रदान करूं, तो ये मेरी खुद किस्मतें भी होगी, तो कृपया करके सपोर्ट कीजिए। आज के वीडियो का अगर एजेंडा अगर हम देखें तो ये है कि भारत और चीन इनके बीच में जो सीमा है वो कहाँ से कहाँ तक है और उसमें अगर कुछ विवाद हैं तो क्या है। आपको पता है कि भारत के पड़ोसी देशों के साथ जो असली सीमा लगती है वो 15,200 किलोमीटर लंबी है, जिसमें से चीन के साथ 3917 किलोमीटर लंबी सीमा साझा होती है। और ये 3917 किलोमीटर जो सीमा साझा होती है उसमें कौन-कौन से राज्य हैं, तो पहला एक केंद्र शासित प्रदेश है लद्दाख, फिर हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उसके बाद सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश। तो ये कह लें चार राज्य हो गए और एक केंद्र शासित प्रदेश हो गया जो चीन के साथ सीमा साझा करता है। अब हम एक एक करके इसको देख लें कि कौन सा खंड कहाँ पर है और हम किस तरीके से इन सीमाओं का अध्ययन करते हैं। एक बार हम थोड़ा सा देख लें बेसिक, जैसे ऐसे हम करके थोड़ा सा मैप बना लें, ये करके। तो भारत और चीन की सीमा जो है इस वाले हिस्से में लगती है। यहाँ पर नेपाल है तो जाहिर सी बात है कि यहाँ से नेपाल और भारत की सीमा लगेगी, यहाँ से भूटान और भारत की सीमा लगेगी। जो चीन की सीमा शुरू होती है वो यहाँ से शुरू होती है, इसके इधर जो है वो पाकिस्तान पड़ जाता है, पाक, और ये वाला जो है वो अफगान पड़ जाता है, अफगानिस्तान, और फिर यहाँ से जो होता है वो चीन शुरू हो जाता है। और चीन का यहाँ पे कौन सा प्रांत है, तो चीन का एक प्रोविंस है जिनका ना, जिसका नाम है शिनजियांग प्रांत। ऐसे शिनजियांग प्रोविंस जो है वो पड़ता है लद्दाख के उत्तर में, यानी कि शिनजियांग प्रांत से लेकर के फिर यहाँ पे ये लद्दाख, फिर हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, इन राज्यों से सीमा साझा होती है चीन की भारत के साथ। तो यहाँ पे हम ऐसी एक लाइन खींच लें तो इसको जनरली बोला जाता है लद्दाख। तो एक हिस्सा ये हो गया। दूसरा यहाँ से ऐसे करके आता है ये हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, इसकी राजधानी क्या है? शिमला। और शिमला जो है वो शिपकिला दर्रे के पास है। और शिपकिला दर्रा जो है वो कह लें कि एक श्रेणी है धौलाधर, धौलाधर श्रेणी, तो उस पर पड़ता है शिमला। फिर ये है उत्तराखंड, ये उत्तराखंड, तो उत्तराखंड से भी सीमा साझा होती है चीन की भारत के साथ। फिर सिक्किम के साथ भी सीमा साझा होती है, ये है सिक्किम, तो एक एक नोट कर लें ऐसा। फिर यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश, ये है अरुणाचल प्रदेश। पढ़ाई में सुविधा हो इसलिए हम इन चीन और भारत की सीमा को जो है तीन खंडों में अध्ययन करते हैं। एक खंड जो पश्चिमी खंड है, फिर दूसरा मध्य खंड और तीसरा पूर्वी खंड। यानी अध्ययन की सुविधा के लिए हम भारत और चीन की सीमा को मुख्य रूप से तीन भागों में अध्ययन करते हैं। तीन भाग, जिनमें से एक भाग है अपना पश्चिमी खंड, पश्चिमी खंड, और दूसरा है मध्य खंड और तीसरा है पूर्वी खंड। अब तीनों खंड में कौन कौन से राज्य आते हैं? अगर पश्चिमी खंड की बात करें तो ये लद्दाख आता है इसमें, मध्य खंड में हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और सिक्किम आता है, पूर्वी खंड में अरुणाचल प्रदेश आता है। तो पश्चिमी खंड की अगर सबसे पहले बात करें तो ये लद्दाख की जो है सीमा साझा होती है चीन के साथ, जो कि पश्चिमी खंड का हिस्सा है। और ये भी पता है कि यहाँ पे जो है कुछ हिस्सा है जिसको बोलते हैं पीओके, इस वाले कुछ हिस्से को बोलते हैं पीओके, जो कि पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर भारत का प्रत्यक्ष नियंत्रण नहीं है, तो ये वाली सीमा प्रत्यक्ष रूप से चीन के साथ साझा नहीं होती है। यानी कि पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में शिनजियांग प्रांत की इस वाले सीमा से लेकर के और जहाँ पर पीओके का सीमा ख़त्म होता है भारत के साथ, उसके बीच वाला जो चीन का हिस्सा लद्दाख से लगता है वो दरअसल पीओके के साथ लगता है, जो भारत के प्रत्यक्ष नियंत्रण से भी बाहर है। और इसकी लंबाई देखें तो करीब करीब 480 किलोमीटर है। ये 480 किलोमीटर, 480 किलोमीटर है यहाँ से लेकर के यहाँ तक, अफगानिस्तान से लेकर के पीओके के समाप्ति तक। उसके बाद फिर अगला हिस्सा यहाँ से शुरू हो जाता है, तो ऐसे करके आता है यहाँ पे, तो ये यहाँ तक जो है इसको बोलते हैं पश्चिमी खंड। और इसमें भी ये वाला जो है इसको बोलते हैं एल ए सी, यानी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। ये वाला जो हिस्सा है इसको बोलते हैं लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, यानी वह लाइन जो भारत और चीन द्वारा हथियाए गए जो क्षेत्र है उसके बीच में विभाजक रेखा का काम करती है, उसको बोलते हैं लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। और जो क्षेत्र चीन ने भारत का हथिया लिया है उसको बोलते हैं अक्साई चीन, ये है अक्साई चीन।
और ओवरऑल देखें पश्चिमी खंड की लंबाई कितनी है भारत और चीन की सीमा में, तो वो है इक्कीस सौ बावन किलोमीटर। इक्कीस सौ बावन किलोमीटर ये लंबाई क्या है? तो ये लंबाई भारत और चीन की जो पश्चिमी खंड वाली है, यानी कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक की जो लंबाई है पश्चिमी खंड वाली सीमा, ये लंबाई कितनी है? तो इक्कीस सौ बावन किलोमीटर है। उसके बाद आ जाता है मध्य खंड। मध्य खंड में तीन राज्य आते हैं, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और सिक्किम। मध्य खंड की अगर लंबाई देखें, सीमा की लंबाई, तो कितनी है? तो वह है 625 किलोमीटर। और पूर्वी खंड जो कि अरुणाचल प्रदेश का भाग है, जो कि चीन भारत की सीमा साझा करता है, इसकी लंबाई कितनी है? तो 1140 किलोमीटर है। तो ये इतनी बातें बहुत बेसिक सी हैं, इसको पहले नोट कर लें। अब हम भारत और चीन का जो सीमा विकास हुआ है, सीमा की बात हुई है, जिसको मैकमोहन रेखा बोलते हैं, उसकी क्या पृष्ठभूमि हुई है, उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं। आप जानते हैं कि चीन जो है, चीन के दक्षिण में जो तिब्बत वाला इलाका है वो पहले एक स्वतंत्र राज्य हुआ करता था, एक संप्रभु राज्य हुआ करता था, उसके ऊपर किसी का कंट्रोल नहीं था। उसके दक्षिण में नेपाल था, उसके दक्षिण में भारत वाला हिस्सा पड़ता था। ये नेपाल, ये भारत और यहाँ पे तिब्बत वाला इलाका था। तो इसमें डिस्प्यूट जो है धीरे धीरे आरंभ हुआ, उसको हम बताते हैं। सबसे पहले यहाँ पर है नेपाल, ये नेपाल, और इसके ऊपर था तिब्बत, और तिब्बत जो कि एक स्वतंत्र और संप्रभु राज्य हुआ करता था, अब भारत और चीन के बीच में एक बफर जोन का निर्माण करता था। तो पहले नेपाल के जो शासक थे वो तिब्बत पर जो है बार बार आक्रमण कर देते थे, बार बार आक्रमण कर दिए, तो क्या तिब्बत वाले परेशान हो जाते थे। तो ये मदद मांगने के लिए चीन के पास गए, चीन से मदद मांगे और चीन ने इसकी मदद की भी, लेकिन उसके बदले में तिब्बत के कुछ हिस्से को चीन जो है डिमांड भी कर रहा था कि ये वाला हिस्सा हमें दे दो, क्योंकि सहयोग कर रहा था तो सहयोग राशि के रूप में कुछ ना कुछ वो क्षेत्र की डिमांड कर रहे थे। तो इसमें डिस्प्यूट जो है तिब्बत और चीन के बीच में जो है क्लेश उत्पन्न होने लगा। पहले तो तिब्बत वर्सेस नेपाल था, लेकिन तिब्बत ने चीन से मदद मांगी, तो अब जो क्लैश उत्पन्न हुआ वो तिब्बत वर्सेस चीन हो गया, क्योंकि ये इससे क्षेत्र की डिमांड कर रहे थे और ये देना नहीं चाह रहे थे। तो इसी में उस समय यानी कि 1912 के आसपास, 1912 के आसपास एक चीन में साम्राज्य था जिसका नाम है मंचू साम्राज्य, मंचू डायनेस्टी। तो मंचू साम्राज्य के जो शासक थे वो इनकी मदद कर रहे थे और क्षेत्र की डिमांड कर रहे थे, लेकिन 1912 में मंचू साम्राज्य का जो शासक था उसकी हो गई मृत्यु। जब मृत्यु हो गई तो अगला शासक आया तो उसने भी डिमांड करना चाहा। तो क्लैशेस जब धीरे धीरे बढ़ने लगे तो मध्यस्थता करने के लिए भारत यानी कि जो ब्रिटिश इंडिया है वो सामने आया और 1914 में एक बैठक करवाई। 1914 में यहाँ पर शिमला है, हिमाचल प्रदेश में, ये है शिमला।
तो शिमला में तिब्बत, चीन और भारत के प्रतिनिधि 1914 में मिले। 1914 जो मिले तो इस बैठक को बोलते हैं शिमला समझौता। क्योंकि शिमला में बैठे थे इसलिए इसको बोलते हैं शिमला समझौता, यानी कि कह लें कि शिमला एकॉर्ड। इसमें तीन प्रतिनिधि सम्मिलित हुए थे, जिसमें से एक प्रतिनिधि थे चीन, दूसरा प्रतिनिधि था भारत और तीसरा प्रतिनिधि था तिब्बत। तो तीनों लोगों की मीटिंग ऑर्गेनाइज हुई 1914 में शिमला में। और कौन-कौन से लोग थे? चीन की तरफ से कौन था? तो उस समय वहाँ के जो प्रीमियर थे उनका नाम था इवान चेन, इवान चेन। तो ये आए इस मीटिंग में हिस्सा लेने के लिए। भारत की तरफ से कौन आया? तो sir Henry McMahon, sir Henry Mac, अच्छा मैकमोहन नहीं होता, मैकमाहोन होता है। कई बार ये हम प्रोनाउंसिएशन गलत कर देते हैं, मैकमाहोन होता है ये, मैकमोहन नहीं। वो कृष्णा मोहन राधा थोड़ी ना है, वो माहोन है। और तिब्बत की तरफ से आए थे, उनका थोड़ा सा लंबा नाम है लोंगधेन, लोंगधेन गदेन शात्र पलजोर दोरजे। ये एक ही व्यक्ति का नाम है, ये लोंगधेन गदेन शात्र पलजोर दोरजे उनका पूरा नाम है। तो इन तीनों लोगों की मीटिंग हुई थी 1914 में, और उस मीटिंग का निष्कर्ष क्या निकला? निष्कर्ष ये निकला कि जो पूरा का पूरा तिब्बत है, टिबेट, टिबेट वाले इलाके को जो है हम दो भागों में बांट देंगे। यानी कि सर हेनरी मैकमोहन ने कहा इसको हम जो है दो भागों में बांट देते हैं, one upon two, one upon two. जो आधा हिस्सा है उसको हम तिब्बत को दे देते हैं और जो आधा हिस्सा है उसको हम चाइना को दे देते हैं। तो ये मीटिंग ऑर्गेनाइज हुई, इस निष्कर्ष को माना गया, आधे हिस्से को तिब्बत के हिस्से में लिया गया और आधे तिब्बत को जो है चाइना को दे दिया गया, ताकि ये क्लैशेज हुए हैं वो धीरे धीरे कम हो जाएं। और 1914 में यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ की गई। ये चाइना का बॉर्डर जो है यहाँ से आकर लगता है, चाइना की सीमा अरुणाचल प्रदेश से। तो अरुणाचल प्रदेश वाली ये जो लाइन है, ये लाइन, ये लाइन दरअसल पहले किससे लगती थी? तो तिब्बत से लगते थे। लेकिन इस लाइन को ड्रॉ किया गया और इस लाइन का नाम रखा गया मैकमाहोन लाइन।
मैकमाहोन लाइन। और ये कब ड्रॉ की गई थी? तो 1914 में ही। तो इसमें दो चीज़ें कही गई थी। पहला कि तिब्बत यानी कि अब जो चीन का भाग हो गया है और अरुणाचल प्रदेश के बीच में जो रेखा है उसको कहा जाएगा मैकमाहोन लाइन, और यही जो है विभाजक रेखा मतलब जो बॉर्डर लाइन होता है उसका काम करेगी। और दूसरा निष्कर्ष ये था कि आधा हिस्सा तिब्बत को, आधा हिस्सा चीन को प्रोवाइड कर दिया जाएगा। चलिए यहाँ तक तो बात ठीक है। फिर धीरे धीरे मामला जो है और आगे बढ़ा। आज़ादी मिली भारत को 1947 में। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को आज़ादी मिली तो अक्टूबर, अक्टूबर यानी कि दसों महीना, अक्टूबर नवंबर दिसंबर, हाँ, तो अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को ही जो है चीन में कम्युनिस्ट शासन आ गया था, यानी कि यानी कि कम्युनिस्ट गवर्नमेंट आ गई थी। कहाँ पे? तो चीन में। यानी चीन चीन की क्रांति हुई थी जिसको बोलते हैं रिवॉल्यूशन ऑफ चाइना। तो उन्नीस सौ उनचास के बाद चाइना धीरे धीरे और आक्रामक होता गया। कुल मिलाकर के विस्तारवादी नीति के रूप में वो काम कर रहा था कि आसपास के इलाके जो हैं जितने से ज़्यादा उसको हड़पा जाए और अपने जो एम्पायर है, अपना जो क्षेत्र है उसके अंदर में सम्मिलित किया जाए। तो आधा हिस्सा तो पहले ही सम्मिलित कर दिया था, तो तिब्बत वाले शेष बचे हिस्से को भी शामिल करना चाह रहा था अपने वाले हिस्से में। लेकिन चलिए, उस समय नेहरू जी प्रधानमंत्री थे, तो भारत और चीन के बीच में संबंध जो मधुर हों इस बात का पूरा प्रयास किया गया। और इसी के चलते उन्नीस सौ चौवन में उन्नीस सौ चौवन में एक समझौता हुआ जिसको बोलते हैं पंचशील समझौता। पंचशील समझौता। पंचशील समझौता में दो पार्टी थे, एक पक्ष था भारत इंडिया और दूसरा पक्ष था चाइना। इंडिया की तरफ से थे पंडित नेहरू जी, पंडित नेहरू जी, और चाइना की तरफ से थे वहाँ के प्रीमियर थे चाउ एन लाई, चाउ एन लाई। तो भारत के प्रधानमंत्री पंडित नेहरू जी और चीन के प्रीमियर चाउ एन लाई के बीच में उन्नीस सौ चौवन में जो है पंचशील समझौता हुआ, जिसमें पांच सिद्धांतों पर सहमति थी कि दोनों देश एक दूसरे की सीमाओं, एक दूसरे के जो संप्रभुता है उसका सम्मान करेंगे, एक दूसरे दूसरे के ऊपर आक्रमण नहीं करेंगे। तो इस बात का समझौता किया गया था। अच्छा, एक दूसरे की संप्रभुता का सम्मान करेंगे, इसका मतलब ये हुआ कि चीन के हिस्से में जितने भी क्षेत्र हैं तो भारत जो है ये नहीं कहेगा कि ये नहीं आपका हिस्सा नहीं है, यानी कि भारत उस बात को एक्सेप्ट करेगा और एक्सेप्ट किया भी। मतलब ये कि चीन ने जो तिब्बत वाले इलाके को कब्जा लिया था तो भारत उसमें इंटरफेरेंस नहीं करेगा, क्योंकि इंटरफेरेंस करने का मतलब ये है कि संप्रभुता के सिद्धांत का उल्लंघन हो गया, जो कि इस समझौते में बात कही गई थी। कुल मिलाकर के कि चाचा जी को अब शांत रहना है, बोलना नहीं है तिब्बत वाले मैटर में चीन के खिलाफ।
और उन्नीस सौ चौवन में पंडित नेहरू जी ने एक निर्णय लिया जिसको बोलते हैं 1914 में जो समझौता हुआ था उसके तहत भारत और तिब्बत के बीच में एक व्यापार समझौता हुआ था। लेकिन उन्नीस सौ चौवन के इस समझौते के तहत भारत ने जो है इस व्यापार समझौते को जो है खारिज करते हुए जो एक्स्ट्रा टेरिटोरियल राइट्स थे, एक्स्ट्रा टेरिटोरियल राइट्स थे तिब्बत में, यानी व्यापार करने का अधिकार, अपने कुछ अधिकारी वहाँ पर रखने का अधिकार, सेना वेना रखने का अधिकार, ये सब जो था वो सारे के सारे इंडिया ने रिफ्यूज़ कर दिए, बुला लिए। इसका मतलब चीन अब कुछ भी करे भारत उसमें कुछ भी इंटरफेरेंस नहीं करेगा, चीन की संप्रभुता का सम्मान करेगा। पंचशील समझौता एक बहुत बड़ी भूल थी, ऐसा बहुत लोग कहते हैं। इसके बारे में एनालिसिस हम किसी अन्य दिन करेंगे। हालांकि भूल आ, एक सेंस में हम कह सकते हैं इस तरीके से कि हमने पंचशील समझौता किया तो चाइना जो है तिब्बत के आगे बढ़ा और तिब्बत जो पहले हमारा बफर जोन वाला काम करता था वो क्षेत्र भी चला गया और आज हमारा अरुणाचल प्रदेश ये अक्साई चीन कब्जा लिया, फिर इधर लद्दाख वाले और सब हिस्से को कब्जाने की बात करता रहता है। तो ये एक बहुत बड़ी भूल तो थी ही, लेकिन हो सकता है कि नेहरू जी के मन में ये रहा हो कि चीन जो है एक बड़ी शक्ति है, उस उसके साथ हम थोड़ा मधुर संबंध बनाएंगे और एशिया महाद्वीप में भारत और चीन मिल करके पूरे देश का विकास करने का प्रयास करेंगे, इसलिए समझौता किया होगा। लेकिन इसके परिणाम जो है बहुत ही गलत निकले। ये समझौता पाँच सालों के लिए किया गया था, पाँच सालों के लिए। और जब पाँच साल के बाद यानी कि कह लें कि नाइनटीन फिफ्टी नाइन में नाइनटीन फिफ्टी नाइन में जब ये समझौता समाप्त हुआ तो इसमें यह भी प्रावधान था कि इस समझौतों को आगे भी एक्सटेंड किया जा सकता है, लेकिन चाइना की इस बात में रुचि नहीं थी कि इस पंचशील समझौतों को आगे एक्सटेंड किया जाए। इसके चलते 1959 में एक बहुत कड़ा कदम चाइना ने उठाया। कदम ये उठाया है कि अपनी बहुत सारी सेना जो है तिब्बत वाले इलाके में भेज दी है और तिब्बत वाले इलाके में भेजे तो बहुत सारे जो तिब्बती लोग थे वहाँ पे, बौद्ध गुरु थे, दलाई लामा वगैरह थे, तो उन सबको कूटा, खूब कूटा। तो तो इधर भाग आए, हिमाचल प्रदेश में भाग आए, कोई इधर इधर सबके इलाके में आ, आ गए। और ये जो बुद्धिस्ट लोग थे, तिब्बती लोग थे, इन्होंने चाचा जी से मदद मांगी कि हमें जो है शरण दीजिए। तो शरणार्थी के रूप में ये हिमाचल प्रदेश में आए, धर्मशाला वगैरह क्षेत्र में आज भी इनका बहुसंख्यक में निवास है इनका यहाँ पे, और अपने कल्चर को एंजॉय करते हैं, एंटरटेन करते हैं। भारत पूरी उनको आज़ादी देता है। तो 1959 में जब चीन ने कूटा इनको, तिब्बती को, तिब्बती आ गए यहाँ पर। और तिब्बती जब यहाँ पर आए तो चीन ने कहा कि अरे तिब्बत तो हमारा इलाका है, हम इनको कूट रहे हैं तो तुम कहीं इनको शरण दे रहे हो, ये तो पंचशील समझौता का उल्लंघन हो गया। तो कैसे उल्लंघन हो गया? 1959 में पंचशील समझौता समाप्त हो गया है, यानी अब संप्रभुता गया भाड़ में, और वो भी जो है जब गलत काम कर रहा है तो भारत ने शरण दे दी, तिब्बती लोग यहाँ पर आके बस गए।
तो इस बात से चीन जो है क्रुद्ध हो गया, और जब चीन क्रुद्ध हो गया तो क्या किया, अपनी सेना जो है इंडिया वाले बॉर्डर जो है उसके पास भेजना शुरू कर दिया, डिप्लॉय करना शुरू कर दिया। और कहाँ डिप्लॉय किया, दो जगह डिप्लॉय किया। यानी चीन की सीमा जो है इस बात से जब चीन सरकार इस बात से जब क्रुद्ध हुई तो वो अपनी सेना को दो तरफ से भारत की सीमा की ओर भेजा, एक इस तरफ भेजा और दूसरा इस तरफ भेजा। या हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड की तरफ वे भेज सकते थे, लेकिन पहले से ही जो इंडो टिबेटन बॉर्डर पुलिस है वो सब यहाँ असम राइफल्स यहाँ सब सिक्किम वगैरह में ये सब पूरे बॉर्डर को एकदम सील कर दिया गया था। लेकिन ये लद्दाख का और अरुणाचल प्रदेश की सीमा जो है थोड़ा सा कह लें कि वहाँ पे दिक्कत थी, तो यहाँ पर सिक्योर नहीं कर पाया इंडिया अपने बॉर्डर को। यहाँ पर आक्रमण किया और चीन ने इतने वाले हिस्से को जो है कब्जा लिया। इतने वाले हिस्से को कब्जा लिया कब, 1962 में। उन्नीस सौ बासठ में दो तरफ से आक्रमण हुआ, इधर से इधर से। ये सारे बॉर्डर जो है सिक्योर हो गए थे, लेकिन इस वाले हिस्से को जो है इतना कब्जा लिया और इसको नाम रखा गया अक्साई चीन, जैसा कि पहले आपको बताया। और फिर यहाँ पर भी कब्जा है और बोमडीला दर्रा ये सब कुछ हिस्से को कब्जा लिया था, लेकिन भारत ने जो है धीरे धीरे इस सब हिस्से को दोबारा से छोड़ा लिया था। लेकिन ये हिस्सा आज तक जो है चीन के नियंत्रण में है। और ये जो लाइन है इसको एल ए सी बोलते हैं, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। ठीक, अब इस जो अक्साई चीन है इसका अगर क्षेत्रफल देखें तो एक बहुत बड़ा क्षेत्रफल है, करीब करीब ये चौवन हज़ार चौवन हज़ार किलोमीटर स्क्वायर का क्षेत्रफल है जो चीन ने कब्जा कर रखा है भारत में। अरुणाचल प्रदेश का जो क्षेत्रफल है वो है नब्बे हज़ार वर्ग किलोमीटर, नब्बे हज़ार वर्ग किलोमीटर। इस वाले क्षेत्र को भी वो दावा करता है कि ये चीन का हिस्सा है। दरअसल चीन की एक फाइव फिंगर पॉलिसी है जिसके तहत कहते हैं कि ये जो पाम है हथेली, तो हथेली जो है ये क्या है, तिब्बत है, और इस हथेली की पांच उंगलियां हैं जो कि चीन का हिस्सा हैं, जिसमें से एक उंगली है ये लद्दाख, दूसरी उंगली है कह लें खुद तिब्बत ही है, और सिक्किम है, नेपाल है, भूटान है, अरुणाचल प्रदेश। तो लद्दाख एक, नेपाल दो, सिक्किम तीन, भूटान चार, अरुणाचल पाँच। तो तिब्बत हो गया हथेली, और ये पांचों हिस्से हो गए लद्दाख, नेपाल, सिक्किम, भूटान, अरुणाचल हो गए। इसकी पांच उंगलियां जिस पर चाइना दावा करता है कि ये सारे के सारे हिस्से उसी के हैं। दरअसल वो प्रजाति के आधार पर इन सारे हिस्सों को अपना बताता है, क्योंकि नेपाली लोगों की जो प्रजाति है वो मंगोलॉयड प्रजाति है, भूटानी की भी प्रजाति मंगोलॉयड है, अरुणाचली की भी मंगोलॉयड है, यहाँ पर भी मंगोलॉयड है। तो मंगोलॉयड प्रजाति के आधार पर ये सारा हिस्सा इन्हीं का ही बता देते हैं। तो ये मोटी बुद्धि वाली बात हो जाती है, है ना। इस तरीके से देखें तो हम कह लें कि दक्षिण अफ्रीका जो है भारत का हिस्सा है, क्योंकि केरल वाले जो प्रजाति हैं वो दक्षिण अफ्रीका की प्रजाति से मिलती जुलती हैं, है ना। तो प्रजाति के आधार पर किसी क्षेत्र को अपना दावा नहीं किया जा सकता, लेकिन करता है चाइना। तो ये डिस्प्यूट्स हैं यहाँ पे। उसके बाद अगला साल आया 1963 में, 1963।
1963 में क्या हुआ कि पहले ही पता है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत आज़ाद हुआ था तो चाइ पाकिस्तान ने इधर की तरफ से कबीलाई आक्रमण जम्मू कश्मीर पर कर दिया था। फिर इतने सारे हिस्से को जो है वो कब्जा लिया था, जिसको बोलते हैं पीओके, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर। तो उन्नीस सौ बासठ में जब ये युद्ध हुआ और इतने सारे हिस्से कब्जा लिया तो पाकिस्तान बड़ा खुश हुआ और कहा कि अरे चाइना भैया आपको हम कुछ गिफ्ट देते हैं। तो चाइना को जो है गिफ्ट दिया। यहाँ पे एक वैले है, ये यहाँ पे ये वाला हिस्सा जो है पीओके में ही पड़ता है, इसका नाम है शक्सगम वैले। शक्सगम वैले, इसी को एक और नाम हम दे सकते हैं trans Karakoram tract. Trans Karakoram tract ये पीओके के हिस्से में पड़ता है। तो शक्सगम वैले इसको बोल लें चाहे ट्रांस काराकोरम ट्रैक्ट बोल लें, इसका जो एरिया है वो 8000 किलोमीटर स्क्वायर का है। तो इस वाले हिस्से को 1963 में Pakistan gifted to China by an agreement. तो ये अपना हो गया पश्चिमी खंड। अब आते हैं मध्य खंड में। मध्य खंड की लंबाई जो है वो 625 किलोमीटर है, जो कि हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और सिक्किम राज्य में फैला हुआ है। उत्तराखंड में एक बाराहोटी बोलते हैं, बाराहोटी चरागाह है, वहाँ पर थोड़ा सा डिस्प्यूट है। ये उत्तराखंड है, उत्तराखंड का यहाँ पे एक चमोली ज़िला है, चमोली ज़िला। और उत्तराखंड की राजधानी क्या है, देहरादून है। एक दूसरी राजधानी भी है गैरसैंण। गैरसैंण जो है इधर ही पड़ता है <clears throat> चमोली ज़िले में। चमोली ज़िले में एकदम एक कस्बा है जिसका नाम है गैरसैंण। गैरसैंण है उत्तराखंड की समर कैपिटल। जब गर्मी पड़ती है तो गैरसैंण राजधानी बन जाती है और जब ठंडी होती है तो देहरादून जो है ये राजधानी बन जाती है उत्तराखंड के। तो चमोली में ही जो ये उत्तरी भाग है, ये उत्तरी भाग यहाँ पे दिख रहा होगा, तो इसको बोलते हैं बाराहोटी चरागाह। इसका नाम है बाराहोटी चरागाह। तो इस वाले हिस्से पर भी जो है चाइना क्लेम करता है कि ये चीन का हिस्सा है। इसके अलावा ये अक्साई चीन का चौवन हज़ार किलोमीटर स्क्वायर, शक्सगम वैले का आठ हज़ार किलोमीटर स्क्वायर ये कब्जा लिया है। लेकिन इसके बाद भी लगभग 500 किलोमीटर स्क्वायर क्षेत्रफल पर वो अब भी और दावा करता है। जैसे यहाँ पे पैंगोंग सो झील है, लद्दाख में एक झील है पैंगोंग सो झील, ये चाइना और लद्दाख के बीच में पड़ता है। तो इधर के आसपास कुछ क्षेत्र पे जो है वो और नियंत्रण चाहता है और वहाँ पे लगातार जो है सेना भारत और चीन की लगी भी हुई है। तो कुल मिलाकर के 500 किलोमीटर स्क्वायर क्षेत्रफल पे और सारा दावा करता है पश्चिमी खंड में। मध्य खंड में बारह बाराहोटी चरागाह वाला विवाद है जो कि चमोली ज़िले के उत्तरी वाले इलाके में है।
फिर सिक्किम कोई बहुत ज़्यादा खास नहीं है, लेकिन यहाँ पर समझ लीजिए एक चुम्बू घाटी है, चुम्बू घाटी जैसे जो वृहद हिमालय है और जो मध्य हिमालय है, तो वृहद हिमालय और मध्य हिमालय के बीच में एक घाटी पड़ती है जिसको बोलते हैं चुम्बू घाटी। तो चुम्बू घाटी वाला इलाका हो गया यहाँ पे हम कह लें कुछ चुम्बू घाटी हो गया। फिर डोकलाम विवाद वगैरह आप सुने होंगे भूटान के पास, तो वहाँ सब भी थोड़ा सा विवाद है, दावा करता है लेकिन भारत का कब्जा है और भारत देवो नहीं करेगा। फिर आगे अपना पूर्वी खंड जो कि अरुणाचल प्रदेश, इसका हमने बता दिया। तो ये था छोटा सा डिस्कशन कि कैसे कैसे उसके चीज़ें रही हैं उसमें। अरुणाचल प्रदेश के बारे में एक चीज़ और जान लें कि यहाँ से एक आप पता होगा ये वाला जो है तिब्बत में, यहाँ पर एक बहुत बड़ी झील है जिसका नाम है मानसरोवर झील। मानसरोवर झील से एक नदी निकलती है जिसका नाम है, तिब्बत में बोलते हैं सांगपो नदी, और जब वही नदी आ जाती है इधर अरुणाचल प्रदेश में तो उसी नदी को बोलते हैं दिहांग नदी। और अरुणाचल प्रदेश के बाद जब यही आ जाती है असम वाले राज्य में तो यही नदी कहलाती है ब्रह्मपुत्र नदी। और जब यही ब्रह्मपुत्र नदी बांग्लादेश में घुसती है तो वही कहलाने लगती है जमुना नदी। तो इतना नदी वाला वो नहीं, लेकिन ये जो ब्रह्मपुत्र नदी है सांगपो नदी, तो सांगपो नदी अरुणाचल में घुसने से पहले तो यहीं पर है तिब्बत वाले क्षेत्र में, जिस पर चीन का नियंत्रण है। तो यहाँ पर 2013 में चीन ने तीन पनबिजली परियोजनाओं को जो है हरी झंडी दे दी थी, जिसको लेकर के भारत और चीन के बीच में विवाद है। तो यहाँ पर तीन पनबिजली परियोजनाएं हैं, जिनमें से एक का नाम है दागू, दागू, एक का नाम है जानगुम और एक का नाम है जियाचा, जियाचा। तो दागू, जानगुम, जियाचा, ये तीन पनबिजली परियोजनाएं हैं जिसको 2013 में चीन ने जो है इस पे प्रोजेक्ट काम करना शुरू कर दिया था। विवाद ऐसे प्रोजेक्ट्स पे क्यों हो जाता है, जैसे मान लीजिए कि ये ब्रह्मपुत्र नदी बह रही है, सांगपो नदी बह रही है, अब इधर से बहुत सारा बड़ा बड़ा डैम बना करके पानी को रोका हुआ है। मान लीजिए बारिश आ जाए और जलस्तर जो है बढ़ जाए तो क्या मान लो बांध टूट जाए, तो टूटने के बाद ये सारा सारा पानी बहते हुए जो है धड़ाक से पूरे भारत में उल्टा देगा, पूरे राज्य को उल्टा देगा, हज़ारों लोग की जान चली जाएगी। इसलिए इस पर विवाद होता है कि ऐसा प्रोजेक्ट्स ना बनाया जाए जो बहुत ही सेंसिटिव वाले एरिया में है, लेकिन बना दिया है तो बना दिया है, वैसे है ये है चीन। तो ये था भारत और चीन के जो सीमा है और उसके बीच में जो छोटा सा विवाद है। छोटे से वीडियो में 25-30 मिनट में मेरे ख्याल से इतनी जानकारी कहने की अपेक्षित थी कि इतनी जानकारी होनी चाहिए। इसके बाद जो भारत और पाकिस्तान की, भारत और बांग्लादेश की सीमा है, फिर नेपाल, भूटान, म्यांमार की सीमा है, इसके साथ में क्या सीमा रेखाएं हैं और क्या डिस्प्यूट्स हैं, इसके बारे में डिस्कशन करेंगे एक एक वीडियो में करके। आपसे फिर से एक बार गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर करके सब्सक्राइब करवाइए भी। तो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।